सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का अपने all India anganwadi news channel की सच्ची खबरों में स्वागत है। भाइयों बहनों, आपको अवगत कराना चाहेंगे कि आज आप सबको पंच प्रण की शपथ लेनी पड़ेगी। इसके बारे में हमारे पास एक जानकारी आई है जिसके बारे में आपको अवगत कराना चाहूँगा कि कार्यालय जिला कार्यक्रम अधिकारी कन्नौज की तरफ से, यानी राजेश कुमार वर्मा जी की तरफ से 8 अगस्त को कल ये आदेश, जिसका पत्रांक संख्या 250 है, समस्त सीडीपीओ लोगों को और सुपरवाइजरों को कन्नौज जनपद में अवगत कराया गया है कि मुख्य विकास अधिकारी महोदय कन्नौज के कार्यालय एक सौ चौवन और कार्यक्रम शपथ ग्रहण जो कि 7 अगस्त के साथ में जिला अधिकारी महोदय के कैंप कार्यालय पत्रांक संख्या 3435 जो कि 6 अगस्त का लेटर, मुख्य सचिव महोदय उत्तर प्रदेश शासन लखनऊ के पत्र संख्या चौंतीस उनसठ जो कि 5 अगस्त का लेटर, जिसके द्वारा आज़ादी का अमृत महोत्सव के अंतर्गत आज 9 अगस्त को पंच प्रण की शपथ दिलाए जाने के निर्देश निर्गत किए गए हैं। अतः आपको निर्देशित किया जाता है कि दिनांक 9 अगस्त को आज समस्त आंगनबाड़ी केंद्रों पर पंच प्राण की शपथ दिलाई जाएगी। वह साथ ही आप सभी लोग अपने अपने कार्यालय में समस्त कर्मचारियों के साथ में पंच प्राण की शपथ दिलाई जाएगी। वह साथ ही भारत सरकार की वेबसाइट मेरी माटी मेरा देश dot G O V dot in पर सेल्फी भी अपलोड की जाएगी। वह समस्त कार्यकर्तियां भी फोटो उपलब्ध कराएंगी। वह ग्राम सभा स्तर पर जो कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं उसमें सक्रिय योगदान करें तथा समस्त केंद्र सुचारू रूप से संचालित करते हुए अभियान को सफल बनाना सुनिश्चित करें। इसमें किसी भी प्रकार की शिथिलता क्षम्य नहीं होगी। तो आपने देखा, ये हर जिले में आपको अवगत करा दूं कि मनाया जाएगा, क्योंकि इसको लेकर के मुख्य सचिव महोदय उत्तर प्रदेश शासन से लखनऊ से भी पत्र 5 अगस्त को निकल चुका है और हर एक जिले में ये यूपी में मनाया जाएगा। पंच प्राण की शपथ दिलाई जाएगी। अब शपथ कैसी है, क्या है उसमें, ये इस लेटर के साथ में नहीं आया। अगर हमारे पास पहुंचेगा तो हम आपको बताएंगे। इधर आप देखिएगा अर्सिया खातून बहन कन्नौज से, जिन्होंने ये जानकारी ऑल इंडिया को भेजी थी। वहीं दूसरी तरफ आपको मैं अवगत करा दूं कि अशोक गहलोत जी का एक ये ट्विटर से किया हुआ ट्वीट वायरल हो रहा है। अब ये सही है या गलत है, ऑल इंडिया इस बात की पुष्टि नहीं करता। वायरल खबर के तौर पर आपको अवगत कराना चाहेंगे कि चर्चाओं में बातें हैं कि राज्य सरकार ने फैसला किया है कि बालिकाओं एवं महिलाओं से छेड़छाड़ या दुष्कर्म के प्रयास एवं दुष्कर्म के आरोपियों एवं मंचलों को सरकारी नौकरियों से प्रतिबंधित किया जाएगा। इसके लिए मंचलों का भी पुलिस थानों में हिस्ट्री सीटरों की तरह रिकॉर्ड रखा जाएगा एवं राज्य सरकार पुलिस द्वारा जारी किए जाने वाले इनके चरित्र प्रमाण पत्र पर यह अंकित किया जाएगा। ऐसे असामाजिक तत्वों का सामाजिक बहिष्कार करना आवश्यक है। तो अगर ऐसा हुआ है वाकई में तो ये एक बहुत ही बढ़िया सा डिसीजन है। इससे बहुत सारे जो है जो केस आते हैं महिलाओं से जुड़े हुए, जो कि यहाँ पर उन पर लगाम लग सकता है, ऐसा मेरा मानना है। बाकी आप सबका क्या है कमेंट में बताइएगा, क्योंकि ऐसा होगा तो ऐसे कृत्य करने से लोग चौदह बार सोचेंगे। अब देखिएगा, एक और बहन है ममता देवी, धानी खेड़ा से आती हैं, उन्नाव जिले में ये पड़ता है। उन्होंने लिखा, सेवा में सुधांशु भाई नमस्ते। भाई मैं धानी खेड़ा ब्लॉक बीघापुर उन्नाव से मैं सहायिका ममता देवी, मेरा पैसा सितंबर 2021 से अक्टूबर 2022 तक का नहीं मिला। उसके बाद भाई नवंबर 2022 से मिलना शुरू हो गया था। भाई मेरा पैसा नहीं मिलेगा, मेरी मदद करो, आपकी महान दया होगी, थोड़ी सी आप भी मदद करने की कृपा करें, इस तरह से। तो देखिएगा बहन, जो भी कार्य होने हैं, मैंने तो आपकी खबर को ऑल इंडिया के जरिए प्रसारित कर दिया कि आपकी ये समस्या है। अब चूंकि प्रयत्न आपको अपने स्तर से करने हैं, प्रार्थिनी आप हैं, इस वजह से मैं आपको सलाह दे रहा हूं कि आप अपने वहां डीपीओ कार्यालय जाकर के डीपीओ महोदय को अपनी समस्या का लिखित में एक आवेदन कीजिए, और फिर क्योंकि उन्हीं के स्तर से जो कार्य होने हैं वो हो पाएंगे। हमारे स्तर से हम यहाँ जो है बैठे बैठे कुछ नहीं कर सकते ना, ये मेरे अधिकार क्षेत्र में है कि मैं आपको वो पैसा भेज दूं या भिजवा दूं, समझ रहे हैं इस बात को। तो आपको अपना जो भी लीगल प्रोसेस है वो फॉलो करके मानदेय मिल पाएगा। तो आप क्या करें, आवेदन करें और उसके बाद में जैसी स्थितियां हों अवगत ऑल इंडिया को करा सकते हैं। कुंती देवी हैं, कानपुर देहात से आती हैं, जिन्होंने एक मैटर भेजा है। 8 अगस्त को ये लेटर कल प्रकाशित हुआ है जिला आपदा प्रबंधन प्राधिकरण बलरामपुर की तरफ से। कार्यालय जिलाधिकारी बलरामपुर की तरफ से पत्रांक 261 है।
प्रदीप कुमार अपर जिलाधिकारी हैं बलरामपुर में, उन्होंने उप जिलाधिकारी बलरामपुर, अतरौला, तुलसीपुर और अधिशासी अभियंता इनको बलरामपुर में लेटर भेजा, जिसमें उन्होंने सूचना क्या भेजी है कि प्राप्त सूचना के अनुसार नेपाल राष्ट्र में बारिश के कारण कुसुम बैराज के लगभग अस्सी हजार क्यूसेक पानी राप्ती नदी में छोड़ा गया है, जिससे राप्ती नदी का जलस्तर तेजी से बढ़ रहा है और वर्तमान में चेतावनी बिंदु पर पहुंच रहा है। देर रात तक जलस्तर खतरे के निशान तक पहुंचने की संभावना है। इसीलिए राप्ती नदी के बढ़ते जलस्तर के कारण बाढ़ की संभावना के दृष्टिगत आवश्यक सावधानियों का पालन किया जाना अपरिहार्य है, जिसके ज-, जो है ब-, जल में बाढ़ से होने वाली जो आपदाएं हैं उनके न्यूनीकृत उनको किया जा सके। तो यहाँ पर निर्देश निर्गत किए गए हैं कि सभी बाढ़ चौकियों को तत्काल प्रभाव से सक्रिय कर दिया जाए, वहां पर नियुक्त कर्मचारियों की उपस्थिति भी सुनिश्चित कराई जाए। दूसरा, समस्त बाढ़ शिविरों का निरीक्षण उपजिलाधिकारी द्वारा सुनिश्चित कर लिया जाए, वहां पर मानक अनुरूप व्यवस्थाएं पहुंचाई जाएं। बाढ़ की स्थिति में प्रभावित लोगों को राहत शिविरों में शिफ्ट किया जाए। तहसील स्तर पर स्थापित बाढ़ कंट्रोल को सक्रिय रखते हुए 24 घंटे सातों दिन वो सब सुनिश्चित किया जाए। समस्त उपजिलाधिकारी अपने क्षेत्र में विगत वर्षों की बाढ़ की स्थिति का आकलन कर लें, जो भी प्रभावित ग्राम, ग्राम पंचायतें हैं, राजस्व ग्राम हैं, उनका चिन्हीकरण कर लें, उपलब्ध नाव नाविक इनकी सूचना तैयार कर लें, पंचायती राज को उपलब्ध करा दें, नावों का सत्यापन कर लें, नाविकों को नियुक्त कर उनकी सूची अपडेट कर लें। आवश्यकता अनुसार अन्य ग्रामों में राहत और बचाव कार्य किए जाने के लिए नाविकों को लगाने के लिए कार्य योजना तैयार कर लें। तहसील, तहसील स्तर पर कंट्रोल रूम में जो नंबर है उनका व्यापक प्रचार प्रसार करवाएं। राहत और बचाव में आपदा मित्रों का सहयोग लें। अधिशासी अभियंता बाढ़ खंड बाढ़ निगरानी समिति को तत्काल सक्रिय करें, तटबंधों की जो है गहन मॉनिटरिंग करें। यही सारी चीजें दी गई हैं सतर्कता बरतने को लेकर के, क्योंकि पानी छोड़ा गया है और पानी आया है नेपाल से और कुसुम बैराज में अस्सी हजार क्यूसेक पानी वहां से छोड़ा गया। तो ये चीजें हैं जो भी इस नदी से जुड़े जुड़ करके आगे पानी जहां जहां जाता है वहां के लिए एक ये चेतावनी। मिथिलेश बहन मुरादाबाद से आती हैं, जिन्होंने अपने वहां से कुछ फोटो भेजी हैं और यहां पर मटका बनाया गया है, मेरी माटी मेरा देश उस मटके पर लिखा है और बहुत सारे मटके यहां पर बनाए गए हैं। ठाकुर द्वारा विकास खंड पड़ता है, वहीं पर ये मटके बनाए गए हैं, आप यहां पर देख सकते हैं। आगे मिथिलेश बहन मुरादाबाद से उन्होंने एक और फोटो ऑल इंडिया को भेजी है।
जो कि मुरादाबाद के ठाकुर द्वारा से निकल के फोटो आ रही है और ऐसे में राष्ट्रीय पोषण माह मनाया गया, उसी से रिलेटेड है। सरिता बहन जौनपुर से, वहां पर ये जो है अन्नप्राशन मनाया गया है। बहुत सारी फोटो ऑल इंडिया को भेज दी गई हैं, उनमें से आप एक ये फोटो देख सकते हैं। और ये सरिता बहन जौनपुर से, उनके द्वारा एक और ये फोटो भेजी गई, वो भी आप देख सकते हैं। और ये निर्मला बहन है फतेहपुर से, वहां से भी एक अन्नप्राशन की फोटो आई है। और एक ये बहन है मुन्नी शाहजहांपुर से, उनके वहां से आई है। किरण कानपुर देहात से, वहां से एक फोटो आई है। और ये एक बहन है सावित्री पांडे गोंडा से। और इनके अलावा आगे ले चलते हैं, सीता बहन है आगरा से, उनके वहां से एक फोटो आई है। और ये वैशाली बहन है सीतापुर से, उनके वहां से एक ये फोटो आई है। इनके अलावा उमा बहन है कानपुर देहात से, वहां से भी एक फोटो उन्होंने भेजी है। साथ ही साथ आगे ले चलते हैं और आपको अगले वीडियो में हम मिलते हैं। ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके दोस्तों जरूर बताइएगा।